Hello student, class tenth chapter number five, यह है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, इसको एपी के नाम से जो है ना जानते हैं, ठीक है। एपी, एपी एक सीरीज है, ये सीरीज तभी होगा जब इसमें एक फिक्स नंबर होगा। फिक्स नंबर, फिक्स नंबर को कॉमन डिफरेंस बोलते हैं। कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस को सीडी या डी के नाम से जानते हैं, ठीक है। डी निकालने का फॉर्मूला है A two minus A one. हर आगे वाले टर्म को पीछे वाले टर्म से माइनस कर दे तो ये हमारा डी निकल जाता है। टर्म जो आपका है ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ए फोर है, डैश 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 ये ए एन तक जाता है, ठीक है। इसमें इसको फर्स्ट टर्म बोलते हैं, फर्स्ट टर्म, इसको बोलते हैं सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म बोलते हैं। इस तरह थर्ड फोर्थ फिफ्थ इस तरह से जो है ना चलता रहता है। तो कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए जो है ना आपको A two minus A one, किसी भी आगे वाले टर्म को पीछे वाले टर्म से माइनस कर दे तो कॉमन डिफरेंस आ जाता है। अब ये कॉमन डिफरेंस किसी सीरीज का सेम होगा तब तो जो है ना वो एपी में होगा और अदरवाइज वो एपी में नहीं होगा, ठीक है। इस पर एक क्वेश्चन जो है ना आपको एक नंबर का क्वेश्चन जो है ना पूछता है, <clears throat> वो इस तरह से पूछता है कि या तो जो है ना आप इसका कॉमन डिफरेंस निकालें या जो है ना फर्स्ट टर्म निकालें। इसके जो है ना एक्सरसाइज में है, इसके एक्सरसाइज में है, जैसे एक्सरसाइज 5.1 में है कि इसका दूसरा क्वेश्चन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें कहता है राइट फर्स्ट फोर टर्म निकालने के लिए कह रहा है। इसमें ए इक्वल टू दिया हुआ है टेन और डी इक्वल टू दिया हुआ है टेन, तो फर्स्ट फोर निकालने के लिए कह रहा है, तो फर्स्ट टर्म तो हमको पता है टेन। अब इसी में, इसी में कॉमन डिफरेंस को ऐड करते जाएंगे तो वो अगला टर्म निकलता जाएगा, है, ठीक है। तो वो सीरीज इस तरह से होता है, ए होता है, ए प्लस डी होता है, ए प्लस टू डी होता है, ए प्लस थ्री डी होता है, इस तरह से ये सीरीज बनता चला जाता है। हर, हर अगले टर्म में डी को प्लस करना होता है। तो ये टेन है, इसमें आप टेन प्लस कर दें ट्वेंटी हो जाएगा, ट्वेंटी में टेन प्लस कर देंगे थर्टी हो जाएगा, इसमें टेन प्लस कर देंगे तो फोर्टी हो जाएगा। इस तरह से जो है ना ये टर्म्स निकालते हैं, ठीक है। उसके बाद <clears throat> इसमें थर्ड क्वेश्चन में जो है ना दिया हुआ है आपको कि इसमें आपको जो है ना कॉमन डिफरेंस निकालना है। तो कॉमन डिफरेंस कैसे निकालेंगे, three one minus one minus three है, ठीक है। तो कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए डिफरेंस का फॉर्मूला है A two minus A one. तो ए टू यानी कि ये क्या है, सेकेंड टर्म है, ये फर्स्ट टर्म है, तो वन माइनस थ्री ये माइनस टू हो गया। तो ये इस तरह से आपको जो है ना कॉमन डिफरेंस निकालना है। ये एक नंबर के क्वेश्चंस में जो है ना आएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एक नंबर के क्वेश्चन में आपको इसी तरह से आएगा। Thank you student.